हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ, जेपीएससी इन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन पब्लिकेशन की एंशिएंट हिस्ट्री सीरीज चलाई जा रही है। इसके माध्यम से आपको रिवीजन करवाया जा रहा है ताकि एग्जाम में यहाँ से कोई क्वेश्चन आए तो गलत ना हो। तो चलिए हम लोग देखते हैं एंशिएंट हिस्ट्री के रिलेटेड फैक्ट को। तो आज का टॉपिक है मौर्य साम्राज्य। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। मौर्य साम्राज्य तीन सौ बिरासी से एक सौ पचासी ईसा पूर्व है। मौर्य साम्राज्य की बात करें तो मौर्य राजवंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। उसने चाणक्य विष्णुगुप्त कौटिल्य की मदद से मगध के नंदीवर्षीय शासन घनानंद को मारकर मौर्य वंश शासन का कायम किया। नेक्स्ट है साहित्य स्रोत अर्थशास्त्र। कौटिल्य के अर्थशास्त्र मौर्य वंश के राजव्यवस्था की विस्तृत जानकारी देता है। यह पंद्रह अधिकरणों में विभाजित है तथा इसमें राज्य के सात अंगों का वर्णन है। स्वामी, राजा, आमात्य, मंत्री, मित्र, सेना, कोष, दुर्ग एवं जनपद। इस ग्रंथ की तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है। अर्थशास्त्र मुख्यतः सूत्र के गद्य रूप में संस्कृत में है। मुद्रा राक्षस, विशाख दत्त कृत मुद्रा राक्षस नंद वंश के पतन और तथा मौर्य वंश के उत्थान के बारे में जानकारी देता है। इंडिका, मेगास्थनीज की इंडिका मौर्य काल के प्रशासन, समाज और अर्थव्यवस्था पर प्रकाश डालता है। जस्टिन, यूनानी लेखक जस्टिन के अनुसार चंद्रगुप्त ने पूरे भारत पर विजय प्राप्त की। दीपवंश और महावंश सिंहली साहित्य, इसके अनुसार अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार श्रीलंका में किया था। नेक्स्ट है जूनागढ़ अभिलेख। रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख संस्कृत में चंद्रगुप्त के नाम से उल्लेख किया है। इसमें मौर्य काल में निर्मित सुदर्शन झील का जानकारी मिलती है। इस झील का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में पुष्यगुप्त वैश्य ने गुजरात के सौराष्ट्र प्रांत में सिंचाई व्यवस्था के लिए करवाया था। नेक्स्ट है अशोक के अभिलेख। अशोक के इतिहास की जानकारी उसके अभिलेखों से मिलती है। अशोक पहला भारतीय शासक था जो अभिलेखों द्वारा अपनी प्रजा से सीधे संबोधित करता था। अशोक के अभिलेख देखें तो पहला है दीर्घ शिलालेख, दूसरा लघु शिलालेख, तीसरा पृथक शिलालेख, चौथा दीर्घ शिला स्तंभ लेख, पांचवा लघु स्तंभ लेख। नेक्स्ट हम लोग देखें अशोक के अभिलेख ब्राह्मी, खरोष्टी, अरामैक और ग्रीक लिपियों में मिलते हैं। नेक्स्ट है ब्राह्मी लिपि बाएं से दाएं तथा खरोष्टी दाएं से बाएं लिखी जाती है। अंतर को समझ लें, ब्राह्मी लिपि ये बाएं से दाएं और खरोष्टी दाएं से बाएं लिखी जाती है।
अशोक के सर्वाधिक अभिलेख प्राकृत भाषा में है। अशोक के अभिलेखों के उत्कृष्ट उत्कीर्ण ब्राह्मी लिपि में सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप ने अठारह में पढ़ा। नेक्स्ट है, भाब्रू अभिलेख में अशोक ने स्वयं को सम्राट कहा है। नेक्स्ट देखते हैं, अशोक के शिलालेख और उसके विषय। पहला शिलालेख पशुवध निषेध है। दूसरा शिलालेख विदेशों में धर्म प्रचार एवं मनुष्य और पशु चिकित्सा का उल्लेख है। तीसरा शिलालेख राजुक एवं युक्त की नियुक्ति एवं अधिकारियों को हर पाँच वर्ष पर राज्य भ्रमण करने का आग्रह। नेक्स्ट है, चौथा शिलालेख धम्म घोष का भेरी घोष के स्थान पर प्रतिपादन। पांचवा शिलालेख धम्म महामातृ की नियुक्ति। छठा शिलालेख इसमें जन मामलों की निपटाने के लिए प्रशासनिक सुधारों का उल्लेख है। सातवां शिलालेख अशोक सभी धार्मिक मतों के प्रति निष्पक्षता रखेगा। आठवां शिलालेख बोध गया की यात्रा का उल्लेख एवं बिहार यात्रा के स्थान पर धर्म यात्रा का प्रतिपादन। नौवां शिलालेख सच्चे विधान एवं शिष्टाचार का वर्णन। दसवां शिलालेख अशोक के उद्यम का लक्ष्य धर्माचरण की श्रेष्ठता घोषित। ग्यारहवां शिलालेख धर्म के तत्वों का प्रकाशन। बारहवां शिलालेख धार्मिक सहिष्णुता पर ज़ोर। तेरहवां शिलालेख कलिंग युद्ध के बाद धर्म विजय की घोषणा। विदेशों में धर्म प्रचार, पाँच विदेशी राज्य की चर्चा का उल्लेख है तेरहवां शिलालेख में। नेक्स्ट है चौदहवां शिलालेख पहले तेरह शिलालेखों का पूर्वावलोकन तथा अशोक के साम्राज्य का महाल के विजेते की संज्ञा। स्तंभ लेख इसकी संख्या सात है और ये छह स्थानों से प्राप्त हुए हैं। रामपुरवा, दिल्ली टोपरा, मेरठ, लौरिया नंदनगढ़, लौरिया अरेराज और कौशाम्बी प्रयाग। नेक्स्ट है अशोक के उत्तरी पश्चिमी शिलालेख लमगांव, ये पुल ए दारुण अरमाइन भाषा में है। शिलालेख अफ़गानिस्तान में है। तक्षशिला तक्षशिला में है अरमाइन भाषा में। और शिलालेख पाकिस्तान में कंधार सार ए कुना अरमाइन भाषा में है। शिलालेख अफ़गानिस्तान यूनानी ग्रीक में है। नेक्स्ट हम लोग देखें अशोक के लघु शिलालेख, यह मध्य प्रदेश में रूपनाथपुर, गुर्जरा, बुधनी सीहोर में है। उत्तर प्रदेश अरोरा मिर्जापुर में, राजस्थान बैराट भाबरू जयपुर में, कर्नाटक ब्रह्मगिरी सिद्धपुर पालकी गुरकी गुरजट्टी रामेश्वरम गोवी मठ सन्नति मास्की। आंध्र प्रदेश एरागुड़ी रसूल मंडागिरी बिहार सासाराम चंदनवीर पहाड़ी। अब हम लोग देखते हैं मौर्य की उत्पत्ति। चंद्रगुप्त मौर्य की जाति एवं उसका वंश विवादास्पद विषय है। उसके वंश से संबंधित विभिन्न मत इस प्रकार है। ब्राह्मण परंपरा के अनुसार शूद्र मुरा नामक स्त्री से उत्पन्न महावंश बौद्ध साहित्य क्षत्रिय गोरखपुर के मौर्य नामक क्षत्रिय कुल।
परिष्टि बर्मन मौर्य पालक का पुत्र मुद्रा रक्षक बीसल शूद्र वंश के उत्पन्न कहा है। राजपुताना परजेस्टियर ये राजपूत कहा है। राजनीतिक इतिहास देखिए तो चंद्रगुप्त मौर्य तीन सौ बिरासी से दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व इसका कार्यकाल है। चंद्रगुप्त एक स्वेच्छाचारी शासक था और सारे अधिकार अपने ही हाथों में रखे हुए था। 305 ईसा पूर्व में चाणक्य की सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य ने पंजाब प्रांत की यूनानी गवर्नर यूड, यूडेमस एवं सिकंदर के उत्तराधिकारी सेल्यूकस को पराजित किया। नेक्स्ट है, संघर्ष के बाद हुई संधि की शर्तों के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य को हिरात, कंधार, काबुल एवं मकरान से प्रदेश प्राप्त हुए। चंद्रगुप्त ने 500 हाथी सेल्यूकस को उपहार में दिए। चंद्रगुप्त मौर्य के अन्य नाम देखते हैं। सेंडोकस, स्ट्रेबो, एरियन, जस्टिस के ग्रंथों में एंड्राकोटस प्लूटार्क ने कहा चंद्रगुप्त जूनागढ़ अभिलेख में है। नेक्स्ट हम लोग देखिए सेल्यूकस की पुत्री हेलेना कार्नेलिया का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से हुआ। सेल्यूकस ने मेगास्थनीज को अपना दूत बनाकर चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा, जहां उसने इंडिका की रचना की। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त मौर्य ने शासन काल में ही स्थूलभद्र ने के नेतृत्व में पाटलिपुत्र के प्रथम जैन संगीति का आयोजन किया था। नेक्स्ट है, अपने जीवन के अंतिम समय में चंद्रगुप्त मौर्य जैन संन्यासी भद्रबाहु के साथ श्रवण बेलगोला, मैसूर, कर्नाटक चला गया, जहां उसने चंद्रगिरी पर्वत पर चंद्रगुप्त बस्ती बसाई और संलेखना पद्धति द्वारा अपने प्राणों को त्याग दिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मेगास्थनीज के बारे में। सेल्यूकस निकेटर का दूत मेगास्थनीज सात वर्षों तक चंद्रगुप्त के दरबार में रहा। उनकी कृति इंडिका अप्राय है, लेकिन उसके उदाहरणों को ईरानी लेखक एरियन, डायोडोरस, स्ट्रेबो आदि ने अपने लेखों में उद्धृत किया है। नेक्स्ट है, उसने पाटलिपुत्र को पोलीब्रोथा कहा है। नेक्स्ट है, मेगास्थनीज के अनुसार भारतीय समाज सात वर्गों में विभाजित था: कृषक, शिकारी, मंत्री, दार्शनिक, निरीक्षक, व्यापारी एवं योद्धा। उसके अनुसार भारत शिव, डायनोसियस एवं कृष्ण हेराक्लीज की पूजा करते थे। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखें, पाटलिपुत्र का प्रशासन छह समितियों प्रत्येक में पांच सदस्य द्वारा संचालित होता था। मेगास्थनीज ने कौटिल्य का वर्णन नहीं किया है। नेक्स्ट हम लोग देखें चाणक्य कौटिल्य विष्णुगुप्त। चाणक्य के बचपन का नाम विष्णुगुप्त था। इनके पिता चणक थे। चाणक्य को भारत का मैकियावेली भी कहा जाता है। चाणक्य ने अर्थशास्त्र की रचना की। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र जो पंद्रह विकरणों खंडों में विभाजित है के अनुसार राज्य के सात अंग बताए हैं: स्वामी, राजा, आमत्य, मित्र, सेना, कोष, दुर्ग एंड जनपद।
डॉक्टर श्याम शास्त्री ने सर्वप्रथम 1909 में इसे प्रकाशित करवाया। नेक्स्ट है, पुराणों में चंद्रगुप्त को श्रेष्ठ ब्राह्मण द्विजवर कहा गया है। नेक्स्ट है, कौटिल्य के अनुसार राजा धर्म परिवर्तन अर्थात सामाजिक व्यवस्था का संचालक होता है। नेक्स्ट है, कौटिल्य ने युद्ध के मामले में नैतिकता को गौण माना है। बिंदुसार के बारे में देखें तो दो सौ अंठानवे से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु के बाद उसका पुत्र बिंदुसार गद्दी पर बैठा। बिंदुसार अमित्रघात के नाम से भी प्रसिद्ध है, जिसका अर्थ है शत्रु को नाश करने वाला। बिंदुसार के अन्य नाम है भद्रसार वायु पुराण के अनुसार, अमित्रोचेस्टर यूनानी लेखक, सिंह सेन जैन ग्रंथ द्वारा, एलिट्रोकस स्ट्रेबो, बिंदुपाल चीनी विवरण। नेक्स्ट है, वह आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। दिव्यावदान के अनुसार बिंदुसार के शासनकाल में तक्षशिला दो विद्रोह हुए, जिसे शांत करने के लिए उसने अशोक सुसीम को भेजा। नेक्स्ट है, स्ट्रेबो के अनुसार बिंदुसार के दरबार में सीरियाई शासक एंटियोकोसस फर्स्ट टेरेटर ने डायमेकस को अपना दूत बनाकर भेजा, जिसे जिसे मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी माना जाता है। नेक्स्ट फैक्ट है, टॉलमी टू ने भी डायोनिसियस से अपना दूत बनाकर बिंदुसार के दरबार में भेजा। नेक्स्ट है, एंथीनियस के अनुसार बिंदुसार ने एंटियोकोटस फर्स्ट से मदिरा, सूखे अंजीर व एक दार्शनिक भेजने का अनुरोध किया था। नेक्स्ट है, आरंभ में चाणक्य बिंदुसार का प्रधानमंत्री था, परंतु बाद में खल्लाटक प्रधानमंत्री बना। नेक्स्ट फैक्ट है, तिब्बती लांबा तारानाथ ने बिंदुसार को सोलह राज्यों का विजेता कहा था। अब हम लोग अशोक के बारे में देखें, उनका कार्यकाल दो सौ तिहत्तर से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व है। बिंदुसार की मृत्यु के बाद उनका पुत्र अशोक शासक बना, जो मौर्य राजाओं में सबसे महान हुआ। अशोक ने दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में गद्दी पर बैठा, किंतु उसका राज्याभिषेक चार वर्ष के बाद दो सौ उनहत्तर ईस्वी में ही हो सका। नेक्स्ट हम लोग अशोक के अन्य नाम देखें तो पुराण के अनुसार अशोक वर्धन, गिरनार अभिलेख के द्वारा अशोक मौर्य, भाब्रू शिलालेख में प्रियदर्शी लॉज मगध, मास्की के द्वारा मास्की तथा गुर्जरा नेटूर एवं उदगोलमा कर्नाटक अभिलेख में अशोक नाम मिलता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अशोक का मात अशोक की माता सुभद्रांगी चंपा के एक ब्राह्मण की पुत्री थी। नेक्स्ट है, शासक बनने से पहले अशोक तक्षशिला एवं अवंती का गवर्नर रह चुका था। शासक बनने से पहले वह उज्जैन का गवर्नर था। नेक्स्ट है, असंधि मित्रा एवं कारुवाकी अशोक की पत्नियां थी। नेक्स्ट है, अशोक के अभिलेखों में कारुवाकी एवं उसके पुत्र तीवर कारुवाकी से उत्पन्न उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है, बौद्ध ग्रंथ दिव्यावदान के अनुसार पद्मावती अशोक की एक अन्य पत्नी थी।
नेक्स्ट है, नागदेवी अशोक के अन्य पत्नी थी, जिसके जिनसे उत्पन्न पुत्र और पुत्री थे महेंद्र एवं संघमित्रा। नेक्स्ट है, अशोक के अभिलेखों से उसे देवानिपय देवताओं का प्रिय एवं प्रियदर्शी कहा गया है। नेक्स्ट देखते हैं, कलहन की राजतरंगिणी के अनुसार अशोक के ने श्रीनगर की स्थापना की। कलिंग के युद्ध देखे, अशोक ने अशोक के तेरहवें शिलालेख के अनुसार राजाभिषेक के आठ वर्ष बाद अर्थात दो सौ इकसठ ईसा पूर्व देवों के प्रियदर्शनी राजा अर्थात अशोक ने कलिंग पर विजय प्राप्त की। यह शिलालेख कलिंग के राजा के विषय में मौन है। नेक्स्ट है, खारवेल के हाथी गुफा अभिलेख के अनुसार नंदराज इस समय कलिंग का शासक था। नेक्स्ट है, इस युद्ध के बाद अशोक ने गहरी व्यथा एवं पश्चाताप हुआ। उसने दूसरे राज्यों से युद्ध करने की नीति त्याग कर सांस्कृतिक विजय पाने की नीति अपनाई। नेक्स्ट है, दूसरे शब्दों में अशोक ने भेरी घोष के बदले धम्म घोष को अपनाया। नेक्स्ट फैक्ट है, युद्ध के पश्चात अशोक निग्रोध अशोक के चचेरे भाई सुमन का पुत्र प्रवचन सुनकर बौद्ध धर्म की ओर आकर्षित हुआ। उपगुप्त ने अशोक को बौद्ध धर्म दर्शन को दीक्षित किया। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। अशोक बौद्ध धर्म को स्थाविर शाखा का अनुयायी था। नेक्स्ट है, अशोक का धर्म देखें। अशोक ने धर्म का प्रतिपादन किया। यह शिक्षा, यह धार्मिक शिक्षा न होकर सामाजिक एवं नैतिक नियमों का दस्तावेज है। अशोक ने श्रीलंका एवं मध्य एशिया में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। श्रीलंका में उसने अपने पुत्र महेंद्र एवं पुत्री संघमित्रा को प्रचार के लिए भेजा। नेक्स्ट है, पाँचवें बृहद शिलालेख के अनुसार उसने धर्म प्रचार के लिए धर्म महामात्रों की नियुक्ति की। अशोक ने बौद्ध तीर्थ स्थलों की यात्रा, धर्म यात्रा की शुरुआत की। एक उपासक के रूप में अशोक दसवें वर्ष में बोध गया और बारहवें वर्ष में नीलांगी सागर एवं बीसवें वर्ष में लुम्बिनी गया। नेक्स्ट है, अशोक ने आजीविकों के रहने के लिए बराबर की पहाड़ियों में गुफाओं का निर्माण भी करवाया। नेक्स्ट है, अशोक के शासनकाल में तृतीय बौद्ध तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। यूरोपीय लेखक अशोक की तुलना रोमन सम्राट कॉन्स्टेंटाइन के से करते हैं। दशरथ के बारे में देखें तो दशरथ सम्राट अशोक का पौत्र था। नेक्स्ट है, दशरथ के शासनकाल में गया बिहार में स्थित नागार्जुन पहाड़ी पर आजीविकों के निवास के लिए तीन गुफाएँ बनाई गई। नेक्स्ट है, दशरथ ने भी अशोक के भांति देवनाप्रिय की उपाधि ग्रहण की। नेक्स्ट है, बृहद बृहद्रथ यह अंतिम मौर्य शासक था। इसकी हत्या एक ब्राह्मण मौर्य सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने कर दी और नए वंश शुंग वंश की स्थापना कर दी। अब हम लोग मौर्य प्रशासन देखें, इसकी राजनीतिक व्यवस्था। तो मौर्य काल में वंशानुगत केंद्रीय राज राजतंत्रात्मक व्यवस्था के अनुरूप राजा सर्वोपरि होता था। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र के अनुसार राजा को निरंकुश बनाते हुए प्रजा के कल्याण पर ध्यान देने की जरूरत पर बल दिया है। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र में सप्तांग सिद्धांत के अंतर्गत राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, सेना एवं मित्र शामिल थे। नेक्स्ट है, सिंहस्थ अधिकारी तीर्थ एवं महामात्र कहलाते थे। अर्थशास्त्र के अनुसार इसकी संख्या अठारह है और उन्हें अड़तालीस हजार पन वेतन के रूप में मिलते थे। पन तीन बटा चार तोले के बराबर चांदी का सिक्का। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तीर्थ या महामात्य, मंत्री, पुरोहित, सेनापति, युवराज, दौवारिक, अंतर्वैदिक, समाहर्ता, सन्निधाता, प्रसादाता, प्रशेष्टि, पौर, व्यवहारिक नायक, कमानितक, मंत्री परिषद, दंडपाल, दुर्गपाल एवं अंतपाल हैं। नेक्स्ट है, शासन चलाने के लिए मंत्री परिषद का होना जरूरी था, जो शासक को सलाह देने के देने में सक्षम थे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मौर्य काल के प्रमुख अधिकारी। पन्याध्यक्ष यह वाणिज्य व्यापार का अध्यक्ष होता था। सीताध्यक्ष यह कृषि विभाग का अधिकारी था। अध्यक्ष पट्टिकलिक यह महालेखाकार था। पौतवाध्यक्ष माप तौल का अधिकारी। पत्नाध्यक्ष बंदरगाहों का अध्यक्ष। दो प्रकार के न्यायालय थे, कंटक शोधन यह फौजदारी न्यायालय था, धर्मिष्ठ धर्मस्थीय यह दीवानी न्यायालय था। प्रांत के बारे में देखें तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय चार प्रांत थे, परंतु अशोक के शासन में कलिंग विजय के बाद पांच प्रांत हुए। प्रांत उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला, दक्षिणापथ सुवर्णगिरी, मध्य क्षेत्र पाटलिपुत्र, अवंतीपथ उज्जैन, कलिंग तोसली। नेक्स्ट है अशोक के प्रमुख अधिकारी समाहर्ता, कर निर्धारण का सर्वोच्च अधिकारी, सन्निधाता, राजकीय कोषागार और भंडागार का संरक्षक, व्यवहारिक दीवानी न्यायालय का न्यायाधीश, धम्म महामात्र समाज में समाजन जस की स्थिति बनाए रखना, अंत महामात्य सीमावर्ती क्षेत्रों में धर्म प्रचार करने वाला अधिकारी, सत्राध्यक्ष महिलाओं के नैतिक आचरण को देखने वाला अधिकारी, रज्जुक साम्राज्य में न्याय कार्य करने वाले अधिकारी, युक्तक जिलों में राजस्व वसूली का कार्य करने का वाले अधिकारी, प्रदेष्टा फौजदारी न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, महामात्स्य प्रदेश गुप्तचर विभाग का प्रधान। नेक्स्ट हम लोग देखें प्रांत को आहार या विषय में बांटा जाता था। जिले के नीचे स्थानिक थे जिसमें 800 ग्राम होते थे। प्रांत का प्रशासक कुमार या आर्यपुत्र था। विषयपति विषय का मुखिया था। ग्रामिक।
ग्राम का प्रधान था तथा गोप दस ग्रामों का शासन संभालता था। समिति मेगास्थनीज के अनुसार नगर प्रशासन के लिए सात समितियाँ थी तथा प्रत्येक में पाँच सदस्य होते थे। समिति के बारे में देखें तो प्रथम समिति विदेशियों की देखरेख, द्वितीय जन्म मरण की देखरेख, तृतीय उद्योग एवं शिल्पकार का निरीक्षण, चतुर्थ वाणिज्य एवं व्यापार का निरीक्षण, पंचम निर्मित वस्तुओं के विषय का विक्रय का निरीक्षण, षष्ठम बिक्री कर वसूलने का कार्य। नेक्स्ट है सेना। सैनिकों को नगद वेतन मिलता था तथा इसकी संख्या कृषकों के बाद सबसे अधिक थी। नेक्स्ट है मौर्यों के पास यह शक्तिशाली नौसेना भी थी। नेक्स्ट यूनानी लेखक प्लिनी के अनुसार चंद्रगुप्त की सेना छः लाख पैदल सिपाही, तीस हजार घुड़सवार, नौ हजार हाथी, आठ हजार अश्वचालित रथ थे। नेक्स्ट है मेगास्थनीज के अनुसार सैनिक प्रशासन के लिए तीस अधिकारियों की एक परिषद थी जो पाँच पाँच सदस्यों की छह समितियों में विभक्त थी। सेना की छह समितियाँ थी। प्रथम जल सेना, द्वितीय यातायात व रसद की व्यवस्था, तृतीय पैदल सेना की व्यवस्था, चतुर्थ अर्थ अश्व सेना का देखरेख, पंचम गज सेना की देखरेख, षष्ठम रथ सेना की व्यवस्था। नेक्स्ट है गुप्तचर व्यवस्था। महामात्रप्रसप यह गुप्तचर विभाग का प्रधान था। गुढ़ पूरक गुढ़ पुरुष अर्थशास्त्र में गुप्तचर को गुढ़ पुरुष कहा जाता था। संस्था एक जगह स्थिर होकर गुप्तचरी करने वाले संस्था कहा जाता था। संचरा घूम घूम कर गुप्तचरी करने वाले को संचरा कहा जाता था। नेक्स्ट है सामाजिक जीवन देखें तो मौर्य काल में वर्ण व्यवस्था सुदृढ़ हो चुकी थी, इनका आधार जन्म था। नेक्स्ट है दासों को कृषि के कार्य में लगाया जाता था। नेक्स्ट है अर्थशास्त्र के अनुसार ब्राह्मण को सबसे अधिक सम्मान प्राप्त था। नेक्स्ट है कौटिल्य के अनुसार पंद्रह वर्ण संकर जातियाँ थी जो अनुलोम और प्रतिलोम विवाह के फलस्वरूप उत्पन्न हुए थे। नेक्स्ट है वर्ण संकर जातियों को शूद्र के समान माना जाता था। नेक्स्ट है मेगास्थनीज ने समाज को सात वर्गों में बांटा, दार्शनिक, शिल्पी, योद्धा, किसान, अहियर, निरीक्षक एवं सभासद। नेक्स्ट हम लोग देखें अनुलोम विवाह, इसमें पुरुष उच्च वर्ग और महिला निम्न वर्ग की होती थी है। प्रतिलोम भी पुरुष निम्न वर्ग और कन्या उच्च वर्ग की होती है। नियोग प्रथा, स्त्री को अपने देवर के साथ रहना नियोग प्रथा कहलाती है। नेक्स्ट है स्त्रियों की दशा, स्त्रियों के लिए उच्च शिक्षा वर्जित थी, उन्हें सम्राट के अंग निरीक्षक नियुक्त किया जाता था। समाज में नियोग प्रथा का प्रचलन था। अनिष्कासिनी वह स्त्री को घर के बाहर नहीं निकलने वह नहीं निकलती थी। गणिका वेश्या को कहा जाता था। रूपजीवा स्वतंत्र रूप में वेश्यावृत्ति अपनाने वाली महिला। नेक्स्ट है आर्थिक स्थिति वहाँ की देखें तो मौर्य काल में राज्य आर्थिक रूप से समृद्ध एवं मजबूत था। अर्थव्यवस्था कृषि, पशुपालन एवं व्यापार वाणिज्य पर आधारित थी।
नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र के अनुसार राज्य में 26 अध्यक्ष नियुक्त थे, जिनका प्रमुख कार्य राज्य की आर्थिक गतिविधियों का नियमन करना था। नेक्स्ट हम लोग देखें, राज्य में कृषकों की भलाई के लिए सिंचाई और जल वितरण की व्यवस्था करता था। पुष्यगुप्त ने इसी उद्देश्य के पूर्ति के लिए गिरनार में सुदर्शन झील का निर्माण भी कराया था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सिक्के, निक्स और सुवर्ण सोने के सिक्के, कर्णास्पन चांदी के सिक्के, धरन कर्णास्पन या धरन ये चांदी के सिक्के, कांकनी तांबे के छोटे सिक्के, लक्षणाध्यक्ष सिक्कों को जारी करने वाला अधिकारी। नेक्स्ट है, पुष्यगुप्त ने इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए गिरनार में सुदर्शन झील का निर्माण भी कराया था। अवदेव मातृका, अर्थशास्त्र में अच्छी मिट्टी को अवदेव मातृका कहा गया है। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र के अनुसार दो प्रकार की भूमि थी, राजकीय स्वामित्व की भूमि, निजी स्वामित्व की भूमि। भूमि कर एक बटा चार से एक बटा छः भाग लिया जाता था। सिंचाई कर एक बटा तीन से एक बटा पाँच के बीच था। भू राजस्व एवं सिंचाई कर कुल उपज एक बटा दो भाग था। नेक्स्ट है, भाग कृषि की आय पर राज्य द्वारा लिया जाने वाला कर है। वस्त्र निर्माण एक प्रमुख उद्योग था जिसका अधिकारी सूत्राध्यक्ष कहलाता था। नेक्स्ट है, स्थल मार्ग की अपेक्षा जल मार्ग को अधिक प्रोत्साहन दिया जाता था। उत्तरापथ एक प्रमुख राजमार्ग था। नेक्स्ट है, भारत का व्यापार रोम, फारस, सीरिया, मिस्र आदि देशों से होता था। नेक्स्ट है, पूर्वी तट पर ताम्रलिप्ति तथा पश्चिमी तट पर सोपारा एवं भरूच भृगु कच्छ प्रमुख बंदरगाह थे। नेक्स्ट है, श्रेणी उद्योग को संस्था श्रेणी कहलाती थी। नेक्स्ट है, बिक्री कर के रूप में मूल्य का दसवां भाग लिया जाता था और इसे बचाने वाले को मृत्युदंड दिया जाता था। नेक्स्ट है, ब्याज को रूपिका और परीक्षण कहा जाता था। नेक्स्ट हम लोग देखें ललित कला और वास्तुकला के बारे में, तो कला और वास्तुकला में मौर्यों का योगदान महत्वपूर्ण है। तो फैक्ट इससे है, अशोक ने कई नगरों की स्थापना की जिसमें श्रीनगर, कश्मीर, ललित पाटन, नेपाल प्रमुख है। राजा प्रसाद चंद्रगुप्त मौर्य का राज्य प्रसाद महल लकड़ी का बना था। कुम्हरार पटना में अस्सी स्तंभों वाले राजा प्रसाद के अवशेष मिले हैं। नेक्स्ट है, दीदारगंज पटना के निकट में प्राप्त यक्षिणी की मूर्ति मूर्ति कला का उत्कृष्ट उदाहरण है। गुफा के बारे में देखें तो अशोक ने बराबर की पहाड़ी गया के निकट को काटकर भिक्षुओं के लिए सुदामा की गुफा बनवाई। अशोक के पौत्र दशरथ ने लोमस ऋषि बराबर समूह के सबसे प्रसिद्ध गुफा एवं नागार्जुनी गुफाओं का निर्माण करवाया। अशोक के स्तंभ देखें तो अशोक के स्तंभ एकात्मक मोनोलिथिक है, अर्थात एक ही पत्थर से तराश कर बनाए गए हैं। इसके निर्माण में चुनार के बलुआ पत्थर का उपयोग हुआ है। नेक्स्ट है, इन पॉलिशदार स्तंभों के केवल शीर्ष भाग को जोड़ा गया है जिसमें सिंह और सांड विलक्षण वास्तुशिल्प के प्रमाण है।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, सारनाथ के स्तंभ का सिंह उत्कृष्ट स्तंभ शीर्षों में एक है। इन स्तंभों का निर्माण धर्म के प्रचार के लिए किया गया था। लौरिया नंदनगढ़ का अशोक स्तंभ एवं रामपुरवा का वृषभ शीर्ष भी वास्तुशिल्प के उत्कृष्ट उदाहरण है। स्तूप, स्तूपों का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। स्तूपों का निर्माण ईंटों के लिए किया जाता था। सांची का स्तूप विदिशा मध्य प्रदेश, भरूच का स्तंभ सतना मध्य प्रदेश और सारनाथ स्थित धर्मराजिका स्तूप का निर्माण अशोक ने करवाया था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मौर्य काल के विशिष्ट मयूर मौर्य वंश का राजकीय चिन्ह था। पाली मौर्य काल में आम जनता की भाषा थी। तक्षशिला मौर्य काल में उच्च शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र था। मोगलीपुत्र तिस्स ने कथावस्तु की रचना की थी। नेक्स्ट हम लोग देखें नंद वंश के विनाश में चंद्रगुप्त मौर्य ने चंद्रगुप्त ने कश्मीर के राजा प्रवर्तक से सहायता प्राप्त की थी। नेक्स्ट है अशोक ने तक्षशिला में विद्रोह के दमन के लिए कुणाल को भेजा था। अशोक के समय बुद्ध की मूर्ति पूजा का उल्लेख नहीं मिलता है। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक दो बार सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए और यहाँ से कोई क्वेश्चन एग्जाम में आए तो आपका ना छूटे। तो आज के लिए इतना है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.